सब्सक्राइब कीजिए चैनल को और दबाईए इस बेल आइकन यानी घंटी को और पाएं लेटिस्ट वीडियो सबसे पहले नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका हेल्थ जागरण में मेरा नाम है शालिनी और अभी आप देख रहे हैं न्यूटिशन ग्यान दोस्तों नीम्बू की चाए स्वास्ते लावों से परिपूर्ण होती है यहाँ आपके शरीर को भीतर से शुद्ध करने के लिए जाने जाती है और यहाँ आपको ताजगी और उर्जा प्रदान करने में मदद करती है तो आईए जानते हैं नीम्बू की चाए के मुख्य फा प्रकार के रोगों और संक्रमनों का कारण बनते हैं नीम्बू के चाए आपके शरीर से विशाक्त पदार्थों को निकाल कर सुद्ध करने में मदद करती है नमबर दो जुखाम का इलाज नीम्बू चाए जुखाम और फ्लू के लक्षनों से राहत में सहायक होती है जुखाम और फ्लू के मामले में आप अद्रक को इस चाई में मिला सकते हैं और इसे 3-4 बार दैनिक रूप से पी सकते हैं नमबर 3. मानसिक स्वास्ते के लिए नीमबू चाय रक्त से विशाक्त पदार्थों को निकालती है और इसलिए यहाँ आपके शरीर को सक्रिय रखती है, आपके दिमाग को ताजा करती है और मानसिक स्वास्ते में सुधार करती है नमबर 4. हिर्दय के लिए Molecular Nutrition और खादे अनसंधान के अनुसार नीमबू चाय हिर्दय रोगों से सुरक्षा प्रदान करती है नीमबू चाय में फ्लेवोनाइट्स होते हैं जो लिपिड और सूजन को कम करते हैं और धमनियों में रक्त के थक्कों के गठन को रोपते हैं नमबर 5. पाचन को बहतर रखे नीबू चाय में शांत करने वाले गुण होते हैं जो पाचन को स्वस्त रखने में सहायक होते हैं नीबू में साइट्रिक एसिड होता है जो पाचन में सहायक और गुर्दे की पत्री को पिगलाने में मदद करता है सर्जिकल स्वेलिंग या एडेमा एक सामाने समस्या है जो किसी भी आपरेशन के बाद हो सकती है इस चाई को अकसर सूजन की समस्या को कम करने के लिए उपियों किया जाता है क्रिशी और खाद्य पत्रिका के जर्नल द्वारा किये गए एक शोध के अनुसार इस चाई को इंसुलिन गतिविदी को बढ़ाने के लिए असरदार पाया गया है इसलिए जो लोग सुगर से पीडित हैं उनको इसका सेवन करना चाहिए हम सभी तवचा के लिए विटामिन सी के लाभों के बारे में जानते हैं नीबू में कसैले या एस्ट्रिजेंट गुण होते हैं जो आंतरिक रूप से मुहासे और अन्य तवचा विकारों को कम करने में मदद करते हैं नमबर नौ कैंसर के इलाज में मदद करें नीबू के चाय और नीबू में एंटि आक्सिडेंट गुण होते हैं इस चाय में पॉलिफेनॉल्स और विटामिन सी की एक प्रचूर मात्रा पाई जाती है इसके अलावा नीबू में लिमनॉइट्स नामक योगिक भी पाया जाता है जो मुह के कैंसर, फेफडे के कैंसर और पेट के कैंसर से लड़ने में मदद करता है अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और अगर आप नए हैं तो हमारे इस चैनल हेर्थ जागरन को सब्सक्राइब कर लीजिए फिर मिलेंगे किसी नई वीडियो में तब तक के लिए स्वस्त रहिए और खुश रहिए धन्यवाद